नमस्कार दोस्तों, आज हम जो बात करने जा रहे हैं वो बात करने जा रहे हैं NIOS से जो DElEd किए हुए हैं उनके बारे में। जो NIOS से DElEd किए हुए हैं उनके बारे में supreme COURT ने जो आदेश दिया है, सुप्रीम, supreme COURT का जो फैसला आया है उसके बारे में आप NIOS से जो भी DElEd किए हुए हैं उनके बारे में जो supreme COURT ने आदेश दिया है, supreme COURT का आदेश सख्त मना कर दिया गया है कि जो DElEd NIOS से किए हुए हैं वो लोग वन टू फाइव में टीचर नहीं बन सकते। अब यहाँ से दो चीज़ बन के आता है कि जो टीचर वन टू फाइव में नहीं बन सकते हैं, जो NIOS से DElEd किए हुए हैं, उनके पास अब दो ऑप्शन आ रहा है। दो ऑप्शन क्या, जो पहले टीचर बन चुके हैं वो पहले फेज में वन पॉइंट जीरो फेज में जो टीचर बन चुके हैं वो, और आने वाले फेज में जो टीचर बनने वाले हैं उस पर असर पड़ने वाला है कि पिछले जो बन चुके उस पर असर पड़ेगा। यहाँ दो ऑप्शन आ रहा वाला है। तो वो आप ये, ये क्लियर कट लिखा हुआ है इसमें, इसमें जो supreme COURT ने जो आदेश दिया है, जो अपना फैसला सुनाया है, उस फैसले में वो क्लियर कट लिखा हुआ है कि जो NIOS से DElEd किए हुए हैं वो लोग अब जो आने वाले फेज हैं, अगला फेज जो आने वाले हैं टू पॉइंट ज़ीरो, वो BPSC उनको कंडक्ट एग्जाम नहीं करवाएगी, उनका एग्जाम BPSC नहीं लेगी, वो फॉर्म नहीं भर सकते हैं और वो वन टू फाइव के लिए टीचर नहीं बन सकते, वन टू फाइव के लिए एलिजिबल वो नहीं है। उनका जो लोग, अ, BPSC के एग्जाम दिए थे वो फेज में, उस फेज के टीचर जो बन चुके हैं, वो लोग जो अभी नौकरी कर रहे हैं, जो लोग अभी स्कूल आ जा रहे हैं, तो उन पे क्या असर पड़ने वाला है, उस पर भी क्या खतरा मंडरा रहा है, उसके बारे में अभी तक कोई चर्चा नहीं किया गया है। तो आप ये अभी तक ये समझो कि उसके लिए अगर कोई अगर खबर आती है या फिर कोई इन्फॉर्मेशन आता है शिक्षा विभाग से, तो हम लोग तुरंत अपडेट करेंगे इसके लिए। लेकिन वो लोग अभी आप निश्चिंत रहें, उस पर कोई असर पड़ने जा रहा नहीं जा रहा है। अगर ऐसा कोई इन्फॉर्मेशन अगर आता है तो, अ, इन्फॉर्मेशन हम लोग सबसे पहले आपको पहुंचाएंगे। आप इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक करिए थोड़ा, ताकि ये नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आपको पहुंचे। अब जरा देखिए यहाँ पे, अब सुप्रीम, supreme COURT ने जो आदेश दिया है, जो अपना सुनाया, उनको थोड़ा सा पढ़ लीजिए क्या है। देखिए, अब supreme COURT ने मंगलवार को महत्वपूर्ण फैसला लेते हुए कहा कि राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान से अठारह महीने का DElEd डिप्लोमा पाठ्यक्रम दो साल के डिप्लोमा के बराबर नहीं। अब साफ स्पष्ट कर दिया है कि जो दो अठारह महीने का जो NIOS से जो DElEd किए हैं वो, और जो दो, दो, अ, चौबीस महीना मतलब दो साल का जो DElEd किए हुए हैं, उनमें, आ, दोनों बराबर नहीं है, उनको आप बराबर का हकदार नहीं दिया है। इसके अलावा कह रहा है कि शीर्ष अदालत ने कहा है कि सभी तथ्यों से हाजी जाहिर होता है कि NIOS से अठारह महीने का DElEd डिप्लोमा राष्ट्रीय शिक्षण शिक्षा विभाग परिषद ने शिक्षा भर्ती के लिए योग्यता के रूप में मान्य नहीं है। मतलब आप 18 महीने 18 महीने का जो N I S D El Ed किए हुए हैं वो आप मान्य नहीं है, मतलब वन टू फाइव के लिए आप एलिजिबल नहीं है, टीचर आप नहीं बन सकते। इसमें तमाम चीज़ें वो लिखी हुई हैं, केवल उसके बारे में लिखा हुआ है जो आने वाले BPSC का जो एग्ज़ाम होने वाला है वो 2.0 फेज का है, उसके लिए सारा कुछ लिखा हुआ है। 1.0 फेज में जो बहाली हुए हैं उनके लिए अभी कुछ नहीं लिखा हुआ है। तो आप जो लोग ये सुन रहे हैं, देख रहे हैं, आप लोग निश्चिंत रहें कि जो बहाल हो चुके हैं, जो नौकरी कर रहे हैं, जो जा रहे हैं, उन पर असर पड़ने वाला नहीं है। अब बात रही असर पड़ने ना पड़ने की नहीं, बात रही शिक्षा विभाग। शिक्षा विभाग में जो लोग भी ऊपर बैठे हुए हैं वो जो अपना नोटिस निकालते हैं, उस नोटिस में ये तो कम से कम इंडिकेट, इंडिकेट करना चाहिए, ये सूचित करना चाहिए कि भविष्य में आने जो हम लोग जो बहाल कर रहे हैं, जिस स्टूडेंट को जो हम टीचर बहाल कर रहे हैं, उस पर आने वाले हर आ, कभी भी खतरा ना मंडराए, अब वो सुनिश्चित हो जाए कि नहीं हम आप नौकरी कंफर्म है कि मेरा नौकरी हो चुका है। ऐसा, ऐसा बिहार में नौकरी करने वालों को हमेशा डर रहता है कि कब मेरे, मेरे नौकरी पे क्या, कब क्या हो जाए, क्या होने वाला है, कब मुझे बाहर निकाल दिया जाए, वो निश्चित नहीं है। तो एक मैं आज ऐसे इंसान से मिला हूँ, वो इंसान ग्रुप डी में नौकरी कर रहा था और नो ग्रुप डी में नौकरी को ज्वाइन दे के रिजाइन देने के बाद ये एन आई ओ एस से डी एल एड किया हुआ था। डी एल एड करने के बाद वो यहाँ से BPSC का एग्जाम क्वालिफाई किया, क्वालिफाई करने के बाद उन्होंने यहाँ पे ज्वाइन कर लिया, वहाँ रिजाइन दिया, यहाँ ज्वाइन किया, और आज ने ये आदेश दिया है कि वन टू फाइव में वो एलिजिबल नहीं है। अब वो क्या क्या करेंगे, पिछला वाला नौकरी गया, आ, कहीं ये नौकरी चले जाएगा तो फिर कहाँ रहेंगे वो। तो बिहार सरकार या कोई भी सरकार हो, उनको ये सख्त नोटिस निकालते हैं, उस नोटिस पे आपको ध्यान देना चाहिए कि हम क्या दे रहे हैं। ऐसे बच्चे अगर इधर भी नौकरी छोड़ दे, इधर भी नौकरी छोड़ दे, तो बीच में कहाँ रहेंगे, वो तो आप ही पे निर्भर है ना। अगर आप ही सही नहीं, ये सारा लिखा हुआ है उसी के बारे में। अब नया पेज आपको दिखाता हूँ जो पिछले वाला नोटिस निकला हुआ था। देखिए ये नोटिस निकला हुआ है, इस नोटिस में तमाम नोटिस आप लोग पढ़े होंगे, जो लोग भी नौकरी कर रहे हैं या जो लोग अभी ज्वाइन एग्जाम देने वाले हैं, सारे लोगों को नोटिस पढ़ा हुआ होगा, क्योंकि पिछले बार जो BPSC, पिछले बार जो BPSC का एग्जाम हुआ था उसमें बहुत सारे चेंजिंग हुए थे। इससे बच्चों को अब ऐसा फील हो रहा है कि बिहार सरकार जो भी नोटिस निकाल रही है वो स्टेबल नहीं है, उसके बारे में उस, उस पर भरोसा करना थोड़ा सा अब कठिन हो गया है कि भरोसा करे या ना करे। तो इस चीज़ को देखते हुए ये अब डायरेक्ट अब एक ही बात है कि 18 महीने वाला जो एन आई ओ एस जो डी एल एड किए हुए हैं उनको खारिज कर दिया गया supreme court के द्वारा, मना कर दिया गया है, वो वन टू फाइव के लिए एलिजिबल नहीं है, टीचर नहीं बन सकते। ठीक है। आ, अब जो कुछ भी अपडेट आता है, जो लोग नौकरी कर रहे हैं, ज़्यादा ही ऐसे स्टूडेंट हैं जो अभी टीचर हैं, नौकरी कर रहे हैं, क्लास ले रहे हैं स्कूल में जाके, तो उन पे क्या असर होने वाली है वो आने वाले वीडियो में आपको बताएंगे। और आने वाले जो गवर्नमेंट से कुछ अगर आता है ऐसा न्यूज़ तो आपके बत, आपको बताया जाएगा। अभी तक के लिए धन्यवाद।